करेंट एफेर के सेशन में डीडी अकाडेमिक के तरफ से आप सभी का स्वागत है इस वीडियो का पीडियो फाइल जो है डेस्क्रिप्शन पर दिया गया है उसे अवश्य डाउनलोड करेंगे चलिए सबसे पहला सवाल है आरके स्टूडियो को किस ने खईदा है तो 17 को इसमें आग लगके इसका 70 पतिशत भाग जल गिया था यही आरकी स्टीडियो है जो 1948 में बना हुआ था और 60 के दसक से 90 के दसक तक नजाने कितने लोग आए यहां पर दिल में केवल एक तमन्ना था कि बॉलिवूड में अपना कोई जगह बनाने के लिए अब यहां पर रहने के लिए जो है मल्टी स्टोरेज बिल्डिंग बनाए जाएगी जिसके लिए गॉड्ड रेज प्रोपर्टीज ने इसे खरीदा हुआ है और इसकी कीमत कर एक सो तीस करोर है किस राष्ट्रिय उद्ध्यान को अंतिम सफेद बाग बाजी राओ का निधन हो गया तो देखिए यह संजय गांधी नेश्टनल पार्ग जो है जो मुंबई के आपके बोडी वली में स्थीत है वहां पर जो एक्चुली यह बाग जो सफेद बाग जीवन काल बारा साल है जीवित रहा और इस आपके संजय गांधी नेश्टनल पार्ग में यह अकेला सफेद बाग था जिसका मित्यू हो गई है अब नेक्स निउस पे आते हैं लेकिन आने के पहले एक बात को बताना मैं बहुत ज़्यादा जरूरी समस्ता हूं वो यह है कि देखिए करेंट अफेर्स के हर दिन का 10 खबर होता है मैने का 300 और 6 मैने के खबर के आपको करना है तो 800 के उपर पकर बनाने के लिए आपके पास बस एक ही रस्ता है आप डेस्क्रिप्शन पे जाएए एप का लिंक है उसे क्लिक करें जो मैने हर बार के वीडिय को क्लिक करें जैसे ही क्लिक करेंगे तुरज जो है यह आपका वेलकम टू डीडी क्लास और आपका एप जो है बतलब जो मॉक टेस्ट है वो शुरू हो जाएगा हर दिन का वीडियो देखने के बाद टेस्ट जरूर दें वो एक रिविजन है केवल दो मिनट लगता है और जैसे कली मैंने दिया था पिछले सब्ता का मतलब हर रही बार को मैं सब्ता का 60 से 70 जो हम सीखते हैं इसको क्या करते हैं फैक्स को उसे रिविजन करने के लिए फिर मैं वीकली मॉक टेस्ट पेपर देता हूँ ये किसी इस तरह से सजायवार नहीं मिलता है तो इसके लिए आपनों का निवेदन है कि इसका लाब भर पर उठा है तो चलिए हम क्लास शुरू करते हैं फिर से BCCI ने कितने खिलारियों को Arjun Award देने के लिए नॉमिनेट किया है देखे इस बार चार खिलारियों को नॉमिनेट किया गया है तीन पुरुष खिलारियों एक महिला खिलारियों जस्पुरित बुम्रा मुहम्मत शमी रविंद्र जदेजा और पुनम यादो का नाम जो है Arjun Award के लिए BCCI से सिफारिश किया गया है खेल मंत्रा लैको अब Next News पे आते हैं नेपाल ने Mount Everest से कितनी मात्रा में कच्रा एकत्रित किया है अभी तक देखिए 3 टन मतलब 3000 किलोग्राम उन्होंने कच्रा को किया हुआ है जबसे ये Mountaineering परवतार होन जो है वानिक जिक हो गया बिजनस टाइप का हो गया है तो Florence Tent परित्यक चरहाई करने वाले उपकरन खाली गैस के कनस्त सारा इस पिक्स में आप देख रहे हैं इसका अंबार लगा हुआ है बोला जा रहा है कि 45 दिन के नेपाल की इस हपुरे विश्यों ने इसकी सरहाना किया है कि 45 दिन में वो करीब करीब 10,000 किलो कच्रा हिमाले से निकालेंगे अभी तक है सफलता पूर्वक 3,000 किलो कच्रे को निकाला जा चुका है पिछले 15 दिनों में अब नेक्स नियूस पे आते हैं किस मुस्लिम बहूल देश ने हिंदू पिता मुस्लिम मा की बेटी को जनम प्रमान पत्र दिया है देखिए ये तो यूए अरब संजुकत अरब अमिरात ने दिया हुआ है एक चीज़ को समझना होगा वहां का जो है निवासी जो है वो किसी हिंदू लर्की से शादी कर सकते हैं लेकिन इन अरब देशों की लर्कियां किसी हिंदू जुवक से शादी नहीं कर सकती है तो ये वहां का नियम है तो किरन बाबु जो हैं और सनम साबू सिद्धी की ये 2016 में केरल मिन की शादी भी थी और ये अबुदावी पहुँच गए काम करने के चक्कर में अब अबुदावी में उनकी एक बेटी का जनम हुआ अब है कि युएई ने उसे जन्म प्रमान पत्र देने से इंकार कर दिया वो कोट में गए कोट में कोई सुनवाई नहीं हुआ लेकिन युएई ने 2019 को शहिशनुता वर्ष के रुपे मनाया तो इसके लिए इन्होंने फिर गुहार लगाया हमारे भारत सरकार ने भी समझाया जिसके तौर पर अदालत मान गई और ये पहली बार हुआ कि संजुक्त राज अमिरात ने इस शादी में जिसमें लरकी जो है मुसलिम है लरका हिंदू है और उनसे जनमे हुए बेटी को जो है उनको प्रमान पत्र उन्होंने दिया तो ये सही में युएई का एक बहुत ही अच्छा शहिष्णुता वर्ष का उधारन है चलिए अब नेक्ष नियूस पे आते हैं भारतिय नौसरणा के प्रोजेक्ट 75 का चौथी पंडूबी को जलावरन किया उसका नाम क्या है उसका नाम है वेला थोड़ा इसके मामले में हलका सा और जान लेते हैं MDSL मतलब मजगाओं डॉक शिप बिल्डर्स लिमिटेड इसमें उसके एक अधिकारी ने बताया समुद्धी सुअच्छा के लिए आजम आधुनिक मशिनेरिया और प्रद्दोगी के साथ वेला ला रहे हैं जिसको INS Vela V E L A के नाम से जाना जाता है इस तरह के पंडूबी हमारे पास 1973 में हुए थे पहला पंडूबी को हमने 25 दून 2010 को सेवा मुक्त कर दिये और इसी कड़ी में ये वेला जो आया हुआ है जिसकी अभी टेस्टिंग बाकी है ये बोला जाता है कि अभी सबसे ज़्यादा टेक्निकली अडवांस जो है पंडूबी है अब नेक्स्ट पे आते हैं फ्लिपकार्ट E-कॉमर्स कमपनी ने हाली में अपना एक और डाटा सेंटर कहां स्थापित किया है ये हैदराबाद में किया है तेलेंगना में अपना ये स्थिती को बराना चाहते हैं जिसके लिए ये फ्लिपकार्ट का भारत का दूसरा क्या करते हैं डाटा सेंटर है और हैदराबाद का पहला डाटा सेंटर है अब next पे आते हैं World Cup 2019 शुरू होने से पहले किस South African क्रिकेटर ने घरेलू क्रिकेट से सन्यास ले लिया वो है JP Domini JP Domini ने हाल ही में घरेलू क्रिकेट से सन्यास ले लिया है हलाकि वो उन्होंने बोला है कि T20 में खेलते रहेंगे अब next है IPL की चेन्ने सुपर किंग्स और कौन सी टीम दुनिया के Top 10 सबसे Popular Sports टीम में सामिल हो गई है कहने का मतलब है देखिए IPL चेन्ने सुपर किंग्स जो है Top 10 में तो है दुनिया की टीम में दुसरा कौन सी टीम है तो यह Mumbai Indians है और इनक्या क्या है कि इंस्टागाम में 3.43 करोर व्यूज जो है मुंबई इंडियन्स को मिले जिसके हिसाब से दुनिया के टॉप 10 स्पोर्स टीम में चेन्ने सुपर किंग्स के साथ साथ मुंबई इंडियन्स भी पहुँच गया है जबकि नंबर वन जो है वो स्पेन का फुटबॉल क्लब है बर पे आते हैं हाली में बिटेन की पधान मंत्री ने गैविन विलियमसन को किस मंत्री पर से बरकास्त कर दिया बेसिकली ये रक्षा मंत्री थे और ये बोला जाता है कि एक चीन के हुआवे कमपनी को बिटेन में स्थापित करने के लिए उन्होंने कुछ इन्फॉर्मेशन को लिग किया था और जिसकी जानकारी होते ही बिटेन के पधान मंत्री ने विलियमसन को रक्षा सेकेटरी के पध से हटा दिया अब नेक्स्ट पे आते हैं कल का जो सवाल था इंटरनेशनल फाइट फायर फाइटर्स दे अंतरास्तिय अग्नी शमन दिवस में मुझे खुशी है कि मैक्सिमम लोगों ने चार मही का सही जवाब दिया है चार जनवरी 1999 को आस्ट्रेलिया में एक बुष फायर वाता मतलब लंबे चोड़े जाडियों में आग लग गया था जिससे पांच जो है फायर फाइटर की मौत हो गई थी और इस मौत के कारण दुनिया भर में अंतरास्तिय अग्नश्यमन दिवस जो है चार मई को मनाया जाता है अब आज का सवाल है इंटरनेशनल नो ड यह कब मनाया जाता है और मैं जानता हूँ इस सवाल का जवाब आप लोग चुटकी में देंगे तो इस सेशन को शमाप करने के पहले बोलूँगा कि जिनों ने भी सेशन को देखा है तुरत देस्किप्शन पर जाईए और एप का लिंक पर क्लिक कीजिए और जैसा मैंने है वैसा करते हुए 1234 यूजरनेम पासवर्ड में टाइप कीजिए और टेस्ट दीजिए क्योंकि यह आपका रिविजन होगा और इसी के सहारे आप जो है ना इसको सीख सकते हैं एक कारगर वैज्ञानिक तरीके से करेंटे फेर पर अपनी पकर बना सकते हैं तो आपने समय ने दिया इसलिए आप सभी को मेरा बहुत बहुत धन्यवाद ओक्यदन बबाए जैहिंद